परचय पीटर, मुझे बहुत प्यास लग रही है, क्या तुम मुझे पीने के लिए थोड़ा पानी दे सकते हो? बिल्कुल ये लो पानी हम्, धन्यवाद, पानी पीने के बाद मैं काफी बहतर महसूस कर रहा हूँ हे, क्या तुम जानते हो कि हमारे शरीर का प्रमुख हिस्सा पानी से भरा होता है? क्या, सच्मुच? हाँ, मेरी बहन ने कल मुझे इसके बारे में बताया, इसलिए आओ, उसके पास चलें और पानी के बारे में और जानकारी लें आओ, सीखें पानी और इसके प्रयोग के बारे में जानना पानी के विभिन प्रकार जानना जल चक्र और हमारे घरों में आने वाले पानी का वरणन करना जल संग्रहन और इसकी बरबादी के बारे में समझना जल प्रदूशन के कारण पहचानना पानी पीटर ने बताया कि तुमने उसे पानी के बारे में कई मज़ेदार बातें बताई थी मैं भी उन्हें जानना चाहता हूँ ठीक है, मैं तुम्हें बताती हूँ दरसल पानी धर्ती पर सबसे परियाप मात्रा में पाया जाने वाला पदार्थ है धर्ती का सत्तरी प्रतीशत हिस्सा पानी से भरा हुआ है और इसकी वज़ा से अंतरिक्ष से हमारा ग्रह नीला दिखाई देता है पानी के प्रकार अब मैं तुम्हें पानी के विभिन प्रकारों के बारे में बताऊंगी पानी तीन रूपों में मिलता है तरल, ठोस और वास्प पानी के स्रोद दीदी, हम पानी कहां से पा सकते हैं? ओ, तुम पानी के स्रोद के बारे में पोच रहे हो असल में पानी के स्रोद असीमित है जैसे कुआ, तालाब, जील, नदी, सागर और महाजागर इनके अलावा भूजल भी पानी का एक महतपोन स्रोद है पानी के प्रयोजन जौन, क्या तुम पानी के उप्योग का उदेश्य जानते हो? नहीं दीदी, कृपिया हमें बताओ पानी मनुश्यों, वनस्पतियों और जानवरों के लिए आवर्शक है हम इसे पीते हैं हम इससे नहाते हैं हम इससे अपना खाना बनाते हैं हम इससे अपनी कप्ड़े धोते और साफ करते हैं अतह ये हमारे दैनिक जीवन में अत्यम्त उपियोगी है जल चक्र दीदी, कल तुमने मुझे जल चक्र के बारे में भी बताया था कृपिया इसके बारे में और बताओ ठीक है, जल चक्रव वो प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसमें धर्ती का पानी आस्मान में जाता है और फिर धर्ती पर वापस आता है इस प्रक्रिया में जल स्रोतू जैसे कुवा, तालाब, जील, नदी, सागर और महसागर का पानी सूर्य की धूप में गरस होकर जल वास्प बन जाता है ये जल वास्प हवा के साथ उपर चली जाती है फिर ठंडी होती है और बादल में बदल जाती है और अंत तुगत्वा ये वर्षा में बदल जाती है बरसात के बाद जमीन का पानी तालाब और नदी में वापस बहकर चला जाता है जो फिर समुद्र या महासागर में जाता है और चक्र पूरा होता है ये चक्र बार बाद दोहराया जाता है हमारे घरों में पानी की विवस्था बंधू अब मैं तुम्हें बताऊंगी कि हमारे घरों और अन्यस्थानों तक पानी कैसे पहुचता है तुम लोग जानते हों कि हम नल की द्वारा पानी प्राप्त करते हैं ये पानी तालाब या नदी से लिया जाता है फिर इसे जल सन्यंत्र में शुद्ध करके नलो की जान द्वारा हमारे घरों तक पहुचाया जाता है हमें अपने डैनिक कारियों में पानी बर्बाद नहीं करना चाहिए हम मनजन करते समय या बरतन धोते समय बहुत ज्यादा पानी बर्बाद करते हैं कई बार नलो की छोटे लीक इत्यादी से बहुत ज्यादा पानी बर्बाद हो जाता है प्रदूशित जल देखो जौन यह पानी बहुत गंदा है अरे हाँ लेकिन पानी इतना गंदा कैसे होता है भाईयों, क्या तुम जानते हो कि जलश्यों में कूडा फैकने और उनमें नाला बहाने से पानी गंदा और प्रदूशित होता है हम इस पानी का पीने या किसी दूसरे घरेलो काम के लिए प्रयोग नहीं कर सकते जल संग्रहन दीदी, हमारी टीचर ने बताया कि हम बरसात का पानी इकठा कर सकते हैं और फिर इसका दोबारा प्रयोग कर सकते हैं लेकिन हम ये कैसे कर सकते हैं बरसात का पानी इकठा करने के लिए हम एक बड़ी टंकी का प्रयोग कर सकते हैं या फिर हम अपने घर के पिछवाड़ी में एक बड़ा गढधा कोड़ कर इनमें पानी इकठा कर सकते हैं हमने क्या चर्चा की? पानी धर्ती पर सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला पदार्थ है पानी तीनों रूपों में पाया जाता है तरल, ठोस और वाश हम अपने दैनिक क्रिया कलाप में पानी का प्रियोग करते हैं जल चक्र पानी को धर्ती से आकाश और फिर वापस धर्ती पर लाने वाली प्राकृतिक प्रक्रिया है हमें पानी बरबाद नहीं करना चाहिए जलाशयों में कूड़ा फैंकने से वो गंदे और प्रदूशित हो जाते हैं